ये देखिए हमने यहाँ पर फैब्रिक लिया है और फैब्रिक की जो हमने यहाँ पर लेंथ ली है वो साढ़े सात इंच ली है और मैंने उसको यहाँ पर ऐसे करके डबल फोल्ड कर लिया है। वन टू थ्री फोर, हमने इसको यहाँ पर ऐसे करके फोर फोल्ड कर लिया है और इसकी जो मैंने यहाँ पर चौड़ाई ली है वो छः इंच ली है। अब हमें यहाँ पर ऊपर शोल्डर का मार्क करना होगा चार इंच पर, फिर यहाँ से आर्महोल का निशान लगाएंगे चार इंच पर और यहाँ पर गोलाई दे देंगे। यहाँ पर गोलाई देने के बाद अब हम यहाँ पर चेस्ट का निशान लगाएंगे साढ़े पाँच इंच पर और हाफ इंच का हम आगे मार्जिन दे देंगे। कमर का निशान लगाएंगे पाँच इंच पर और हाफ इंच का आगे मार्जिन दे देंगे और इन निशानों को सीधा कर लेंगे। और यहाँ से हम डेढ़ इंच पर एक मार्क ऐसे करेंगे और इन निशानों को यहाँ पर ऐसे करके सीधा कर लेंगे। इन निशानों को भी यहाँ पर हमें अपने इन मार्किंग पर कटिंग कर लेंगे। ये देखिए यहाँ पर कटिंग करने के बाद अब हमें यहाँ पर हाफ इंच का ऐसे एक मार्क और लगाना है। ये देखिए आधा इंच का मार्क और यहाँ पर ऐसे करके गोलाई देनी है। ये देखिए हाफ इंच का मार्क लगाने के बाद हमें यहाँ पर भी ऐसे करके कटिंग कर लेनी है। ये देखिए हमारे यहाँ पर टॉप पार्ट की कटिंग हो चुकी है। मैं इसको यहाँ पर आपको ओपन करके दिखा देती हूँ। ये देखिए हमारे पास ऐसे करके यहाँ पर दो पार्ट्स आ चुके हैं। अब हमें यहाँ पर क्या करना होगा, हम यहाँ पर नीचे के लिए अपने नीचे के फैब्रिक की लेंगे और उसकी कटिंग करेंगे। तो उसको साइड रखते हैं। देखिए मैंने यहाँ पर फैब्रिक लिया है और उसको भी मैंने यहाँ पर फोर फोल्ड कर लिया है। One two three and four. ये देखिए हमने इसको यहाँ पर ऐसे करके फोर फोल्ड कर लिया है। अब देखिए हमने यहाँ पर इसकी जो लेंथ ली है वो साढ़े दस इंच ली है और चौड़ाई आठ इंच ली है। अब हमें यहाँ पर क्या करना होगा, हम यहाँ पर ऐसे करके इसको रखेंगे अपने टॉप पार्ट को। और देखिए टॉप पार्ट रखने के बाद जैसे कि हमारा ये पूरा यहाँ पर फैब्रिक छः इंच है तो ये हमारा यहाँ पर साढ़े सात इंच है। तो हमें यहाँ पर ऐसे करके आधा इंच फालतू रखना होगा। ये हमारा ऊपर का टॉप पार्ट छः इंच है तो हम इसको यहाँ पर ऐसे करके साढ़े छः इंच रखेंगे। और साढ़े छः इंच रखने के बाद ऐसे एक निशान हम यहाँ पर भी लगाएंगे नीचे साढ़े छः इंच पर और इन निशानों को सीधा कर लेंगे। और यहाँ पर जो हमें यहाँ पर ये लाइन ड्रॉ करनी है, ये लाइन हमें यहाँ पर साढ़े सात इंच लंबी ड्रॉ करनी है।
ये देखिए ऐसे करके हमने यहाँ पर साढ़े सात इंच ये लाइन ड्रॉ कर ली है। अब यहाँ पर हम ऐसे करके गोलाई देंगे और गोलाई देने के बाद हम नीचे से यहाँ से इसकी जो मोरी है वो सात इंच रखेंगे और यहाँ पर ऐसे करके मिला देंगे और यहाँ पर कटिंग कर लेंगे। ये देखिए कटिंग करने के बाद ये कुछ इस टाइप से आपको खोलने पर कुछ इस टाइप से आपको दिखाई देगा। अब हम यहाँ पर स्टेप्स की कटिंग करेंगे। तो स्टेप्स के लिए देखिए हमने यहाँ पर ये फैब्रिक लिया है और फैब्रिक की चौड़ाई हमने यहाँ पर दो इंच ली है और लंबाई साढ़े सात इंच ली है। अब देखिए हमने यहाँ पर स्टेप्स के लिए भी फैब्रिक ले लिया है। अब हम यहाँ पर स्लीव्स की कटिंग करेंगे तो उसको साइड रखते हैं। स्लीव्स के लिए मैंने यहाँ पर ही फैब्रिक लिया है। देखिए ये हमने काफ़ी लंबी पट्टी ली है और उस पट्टी की चौड़ाई मैंने यहाँ पर चार इंच ली है और जो लंबाई है वो मैंने यहाँ पर इसकी लंबाई इक्कीस इंच ली है। अब हम देखिए हमने यहाँ पर ऐसे करके दो पट्टी ली है ये। हम इसको यहाँ पर ऐसे करके फोर फोल्ड कर देंगे। फोर फोल्ड करने के बाद हम यहाँ पर एक निशान लगाएंगे ऐसे डेढ़ इंच पर और डेढ़ इंच पर एक निशान ऐसे लगाने के बाद हम यहाँ पर ऐसे करके गोलाई दे देंगे और यहाँ पर कटिंग कर लेंगे। देखिए यहाँ पर हमने ऐसे करके इसकी कटिंग कर ली है। अब हमें क्या करना होगा, हम यहाँ पर फिर से अपने टॉप पार्ट को लेंगे और उसको ओपन करेंगे। ये देखिए ओपन करने के बाद हम इसको यहाँ पर ऐसे करके सीधा रखेंगे। ये देखिए अपने दोनों पार्ट लेने के बाद अब हम यहाँ पर और ए बी स्ट्रिप लगाएंगे। ये देखिए और ए बी स्ट्रिप, ये हमारी उल्टी है, ये हमारी सीधी है, ये हमारा सीधा है यहाँ से। ये देखिए मैं यहाँ पर ऐसे करके क्रॉस का निशान लगा रही हूँ दोनों में और देखिए ये हमारी सीधी है। हम इसको यहाँ पर ऐसे करके रखेंगे और यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। ऐसे ही हम इसको भी इधर करके रखेंगे और सिलाई लगा लेंगे। ऐसे ही हमें अपने दोनों पार्ट में आर्मोल में और ये भी स्ट्रिप रखनी है और सिलाई लगा देनी है। चलिए इतना करते हैं। देखिए यहाँ पर ऐसे सिलाई लगाने के बाद हमें यहाँ पर छोटे-छोटे कट्स लगाने हैं दोनों तरफ। मैंने एक साइड कट लगा लिए हैं, दूसरी साइड मैं आपको दिखा देती हूँ कि हमें यहाँ पर ऐसे करके गोलाई में छोटे-छोटे कट्स लगाने हैं। और यहाँ पर कट्स लगाने के बाद हम इसको यहाँ पर ऐसे करके उल्टा रखेंगे और ये सब मार्जिन अंदर की तरफ दबाते हुए एक फोल्ड ऐसे करेंगे और फिर एक डबल फोल्ड यहाँ पर ऐसे कर देंगे और सिलाई लगा लेंगे। ऐसे ही हमें इधर भी करना है, सब मार्जिन अंदर की तरफ दबाते हुए एक फोल्ड करना है और फिर डबल फोल्ड करते हुए सिलाई लगानी है। देखिए मैंने यहाँ पर ऑलरेडी ऐसे अपने एक पार्ट को रेडी कर लिया है सिलाई लगाकर। ऐसे ही हम अपने इस वाले पार्ट को भी रेडी कर लेंगे। और देखिए हमें क्या करना होगा, मैंने यहाँ पर एक स्ट्रिप ली है और इस स्ट्रिप की जो लेंथ है वो तीन इंच है। हम इसको यहाँ से ऐसे करके उल्टा रखेंगे और उसको यहाँ से एक डबल फोल्ड करेंगे बारीक। और डबल फोल्ड करने के बाद हम इसमें यहाँ पर ऐसे करके छोटी छोटी प्लेट्स डाल लेंगे। हमें ऐसे ही काफ़ी लंबी पट्टी लेनी है और प्लेट्स डाल लेनी है। चलिए ऐसे करके यहाँ पर उसको रेडी कर लेते हैं, अपने पार्ट को प्लेट्स डाल लेते हैं। देखिए हमने यहाँ पर ऐसे करके फ्रिल बना ली है। अब हम यहाँ पर अपने ऐसे करके पार्ट को लेंगे और उसके ऊपर यहाँ पर इसकी हमारा सीधा पार्ट है, हम इसके ऊपर यहाँ पर ऐसे रखेंगे और सिलाई लगा देंगे। और देखिए यहाँ पर ऐसे करके हमें सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए हमने यहाँ पर ऐसे करके इसमें सिलाई लगा ली है। अब हमें यहाँ पर क्या करना होगा, हम यहाँ पर एक लंबी स्ट्रिप लेंगे और स्ट्रिप की जो चौड़ाई है हमने यहाँ पर डेढ़ इंच इसकी चौड़ाई ली है। अब देखिए हमें यहाँ पर क्या करना होगा, हम इसको यहाँ पर ऐसे करके सीधा रखेंगे और अपने मेन फैब्रिक को यहाँ पर ऐसे करके रखेंगे और देखिए यहाँ पर एक सिलाई लगा लेंगे। देखिए हमने यहाँ पर ऐसे करके स्ट्रिप्स में सिलाई लगा ली है। अब इसको हम यहाँ पर ऐसे करके रखेंगे और उसको यहाँ पर ऐसे फोल्ड करेंगे और फिर यहाँ पर फोल्ड ऐसे करने के बाद डबल फोल्ड कर देंगे और यहाँ पर एक सिलाई लगा लेंगे। ऐसे ही हमें यहाँ पर अपने दोनों पार्ट को रेडी कर लेना है डबल फोल्ड करते हुए। चलिए इतना करते हैं। ये देखिए हमने यहाँ पर ऐसे करके दो अपनी दोनों पार्ट को रेडी कर लिया है फ्रिल्स बनाकर। अब हमें यहाँ पर क्या करना होगा, हम यहाँ पर अपनी स्लीव्स को लेंगे और देखिए अपनी स्लीव्स को लेने के बाद हम यहाँ से ऐसे करके इसको डबल फोल्ड कर लेंगे पूरे को। और डबल फोल्ड करने के बाद ये देखिए हम यहाँ पर ऐसे करके छोटी छोटी प्लेट्स डाल लेंगे। और देखिए प्लेट्स हमें यहाँ पर कितनी डालनी है, मैंने यहाँ पर आपको ये बताया था कि हमने यहाँ पर दो स्ट्रिप्स ली हैं, सात इंच चौड़ी और दो इंच, सात इंच लंबी और दो इंच चौड़ी। अब हमें यहाँ पर क्या करना होगा, जो हमें यहाँ पर अपनी इसमें प्लेट्स डालनी है वो हमें यहाँ पर सात इंच प्लेट्स डालनी है। हमें यहाँ पर इतनी प्लेट्स डालनी होंगी कि जो हमारी प्लेट्स हैं वो डलने के बाद सात इंच आ जाए। तो चलिए ऐसे करके हम यहाँ पर अपने दोनों स्लीव्स में प्लेट्स डाल लेते हैं और नीचे से उसको डबल फोल्ड कर लेते हैं। देखिए हमने यहाँ पर ऐसे करके सिलाई लगा ली है। अब मैंने यहाँ पर प्लेट्स पे डाली और सिलाई भी लगा ली है। अब यहाँ पर हम अपनी स्ट्रिप्स को लेंगे, यहाँ पर हम अपनी स्टेप्स को ऐसे करके सीधा रखेंगे और यहाँ पर उसको ऐसे करके रख देंगे और यहाँ पर एक सिलाई लगा लेंगे। चलिए इतना करते हैं। देखिए यहाँ पर ऐसे इसको अटैच करने के बाद हम यहाँ पर अपनी स्टेप्स को ऐसे करके रखेंगे और एक बारीक फोल्ड करते हुए यहाँ पर एक फोल्ड ऐसे कर देंगे और यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। चलिए ऐसे करके अब यहाँ पर अपनी दोनों स्लीव्स को रेडी कर लेते हैं। ये देखिए ऐसे करके यहाँ पर अपने अपनी दोनों स्लीव्स को रेडी कर लिया है। अब यहाँ पर हम अपने टॉप पार्ट को लेंगे और टॉप टॉप पार्ट को लेने के बाद ये देखिए हम यहाँ पर आधे इंच के मार्जिन, देखिए मैंने यहाँ से आधे इंच के मार्जिन से ऐसे करके यहाँ पर फैब्रिक छोड़ा है आधा आधा इंच का दोनों स्लीव्स में। और देखिए हम इसको यहाँ पर ऐसे करके रखेंगे इसको हम ऐसे बाहर की तरफ रखेंगे फ्रिल को और यहाँ पर ऐसे रखने के बाद सिलाई लगा देंगे। ऐसे ही हमें यहाँ पर दूसरी तरफ भी इसको यहाँ पर ऐसे करके रखना है और सिलाई लगा देनी है। चलिए ऐसे कर कर यहाँ पर दोनों पार्ट में सिलाई लगा लेते हैं, उनको ज्वाइंट कर लेते हैं। ये देखिए हमने यहाँ पर ऐसे करके अपने दोनों स्लीव्स को अटैच कर लिया है। अब हम इसको हम इसको यहाँ साइड रखते हैं और देखिए नीचे के पार्ट को लेते हैं। देखिए हम यहाँ पर क्या करना होगा, हम यहाँ पर एक पार्ट को ऐसे करके सीधा रखेंगे और दूसरे पार्ट को उसके ऊपर उल्टा रख देंगे। और देखिए दोनों ऐसे करके रखने के बाद हम यहाँ पर दोनों तरफ आसन में सिलाई लगा लेंगे। हमने यहाँ पर दोनों तरफ आसन में सिलाई लगा ली है। अब इसको हम यहाँ पर ऐसे करके ओपन करेंगे और उसको ओपन करने के बाद हम यहाँ पर बीच में सिलाई लगा लेंगे। और बीच में सिलाई लगाने के बाद हम यहाँ पर अपने नीचे के बॉटम को ऐसे करके डबल फोल्ड कर लेंगे। पहले हमें यहाँ पर बीच में सिलाई लगानी है और फिर नीचे से ऐसे करके डबल फोल्ड करना है। और गाइस देखिए मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ बताना भूल गई थी टॉप में। हम इसको यहाँ पर ऐसे करके उल्टा रखेंगे और उसको यहाँ पर ऐसे उल्टा रखने के बाद आधे आधे इंच के मार्जिन से दोनों तरफ सिलाई लगा लेंगे फिटिंग की। चलिए इतना करते हैं। देखिए हमने यहाँ पर बीच में सिलाई लगाने के बाद नीचे से घेरे को भी फोल्ड कर लिया है। अब यहाँ पर हम इसको अपने नेकर को ऐसे करके सीधा कर लेंगे और उसको सीधा करने के बाद हम यहाँ पर अपने टॉप पार्ट को भी सीधा कर लेते हैं। ये देखिए अब हमने टॉप पार्ट को सीधा कर लिया है। अब हम यहाँ से अपने टॉप पार्ट को ऐसे करके पकड़ेंगे और देखिए यहाँ से ये हमारी दोनों सीधी साइड है। हम इनको यहाँ पर ऐसे मिलाते हुए ऐसे करके रखेंगे और यहाँ पर ऐसे गोलाई में सिलाई लगाते चले जाएंगे। हमें यहाँ पर ऐसे गोलाई में सिलाई लगा लेनी है। चलिए ऐसे करके हम यहाँ पर गोलाई में सिलाई लगा लेते हैं। ये देखिए मैंने यहाँ पर बीच में इसको नेकर को जॉइंट कर लिया है और देखिए हमारा यहाँ पर टू इन वन ड्रेस बन करके रेडी हो चुकी है। आप ड्रेस को इस साइड और इस साइड, आप इस ड्रेस को किसी भी साइड से पहना सकते हैं। आपको आपके बेबी को ये ड्रेस बिल्कुल कंफर्टेबल आ जाएगा। और कैसी लगी आपको ये वीडियो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और Subscribe करना ना भूलें। Thank you for watching. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Guys कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे। गाइस आज के इस वीडियो में मैं आपको वन ईयर बेबी गर्ल के लिए ये designer suit, jumpsuit cutting और स्टिचिंग करना बताऊंगी। और ये ड्रेस हम बहुत ज़्यादा इजीली बना सकते हैं। आप अपने बेबी के लिए ड्रेस, अगर आपका बेबी थोड़ा हेल्थी है तो आप जो मैं आपको मेज़रमेंट बताऊंगी आप उस मेज़रमेंट में एक एक इंच बढ़ा लें। अगर आपका बेबी थोड़ा पतला है, मीडियम साइज़ का है, तो आप इस ड्रेस के आप इस मेज़रमेंट से बना सकते हैं, आपके बेबी को ड्रेस बिल्कुल ओके आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं कि हमें ये वन ईयर बेबी गर्ल के लिए jumpsuit कैसे बनाना है।